नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Amit Kr Dubey और आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ oral submucous fibrosis से रिलेटेड। इस वीडियो में मैं आपको एक नई विधि से बताऊंगा कि oral submucous fibrosis कैसे ठीक कर सकते हैं। तो oral submucous fibrosis के ट्रीटमेंट को बताने से पहले मैं आपको ये थोड़ा सा बता सकता हूँ कि oral submucous fibrosis होता क्या है, क्योंकि जैसे आप नए-नए हैं और नए-नए इस बीमारी से ग्रसित हैं तो आप घबराएं ना, परेशान ना हो, इसलिए। तो oral submucous fibrosis क्या होता है कि बहुत ज़्यादा तंबाकू, गुटखा, पान, तंबाकू, सुरती खाने से oral submucous fibrosis हो सकता है। और ये इसमें होता क्या है कि कोलेजन फाइबर्स जो होते हैं क्रॉस लिंक कर जाएंगे, और जब कोलेजन फाइबर्स क्रॉस लिंक करते हैं तो क्रॉस लिंक होने के कारण आपके गालों के अंदर दोनों साइड में जो लचीला गाल होता है ये आपका, आ, थोड़ा सा टाइट होगा, स्टिफनेस इसमें होने लगेगी। और जब गालों के अंदर स्टिफनेस होने लगेगी तो ये समझ जाइए कि आपका मुंह अब धीरे-धीरे करके बंद होना शुरू हुआ है। मतलब कि जो चार फिंगर अच्छे से मुंह के अंदर जाती थी वो चार फिंगर अब मुंह के अंदर नहीं जाएगी। धीरे-धीरे करके साढ़े तीन, तीन, दो, ढाई, एक ऐसे करके आपका मुंह धीरे-धीरे करके बंद होने लगेगा। तो जब आपका लगे, आपको लगे कि आपके गाल थोड़े से अंदर से टाइट हो रहे हैं, तभी इसका इलाज कर लेंगे। मतलब स्टेज स्टार्टिंग में ही, स्टेज वन में ही, फेज वन में ही इसका इलाज कर लेंगे तो oral submucous fibrosis बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो ये वीडियो मैंने आपको डराने के लिए नहीं बनाया है, ये मैंने वीडियो इसलिए बनाया है कि स्टार्टिंग के फेज में ही आप पहचान लीजिए कि oral submucous fibrosis कैसा है, क्या है, और उसको इलाज शुरू में ही कैसे करके, घर पे ही कैसे इलाज करके उसको ठीक किया जा सकता है। क्योंकि जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आपको क्लिनिक में आना पड़ेगा या तो फिर उसको सर्जरी की तरफ जाएगा। तो बहुत सारे प्रोसेस होते हैं जो मैंने अपने वीडियोस में अलग-अलग बताए हुए हैं। तो एक इस वीडियो में एक छोटा सा प्रोसेस आपको बताता हूँ oral submucous fibrosis के लिए। उसमें क्या करना है कि विधारा की पत्ती को oral submucous fibrosis में बहुत फ़ायदा करता है। तो चार से पाँच विधारा की पत्ती को लेके इसको बारीक लेके पीस लीजिए और उसका लेप अंदर गालों में लगाइए, या तो फिर विधारा की कोमल कोमल पत्ती को धो के उसको वॉश करके और फिर उसको चबाइए। देखिए कि आपका oral submucous fibrosis कितना जल्दी धीरे धीरे करके ठीक होना शुरू होता है। और विधारा की पत्ती लगाते साथ में साथ आप थोड़ा सा इसमें अपने गालों के अंदर जो हार्डनेस है, जो लचीलापन ख़त्म हो रहा है, उसको थोड़ा सा लचीला करने के लिए एलोवेरा का जेल, जो एलोवेरा का गूदा होता है, उसके जेल को भी अपने मुंह के अंदर दोनों साइड में लगाएंगे तो आप देखेंगे कि आपका मुंह लचीलापन रहेगा और मुंह के अंदर जो मुंह धीरे धीरे बंद हो रहा है वो खुलना शुरू हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो ये रही एक छोटी सी जानकारी oral submucous fibrosis के बारे में, और नई नई वीडियोस में लेके आता रहूँगा। और नए नए वीडियोस के लिए और अपने स्वास्थ्य के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और जितना हो सके लोगों को तक पहुंचाइए। नमस्कार, जय हिंद, जय।